करने को क्या कुछ भी किया जा सकता है? कौन रोकता है? कौन रोकेगा? कौन मना करता है? कौन मना करेगा? रोकने को तो जिन विधाता ने ये झोला, ये शरीर रूपी झोला तैयार करके दिया था, वो भी नहीं रोकेंगे। उनका कार्य था कि उस शरीर को तैयार करके दे देना, बाकी तो उन्होंने स्वतंत्र करके भेजा था, भेजा है, जो मर्जी आए वो किया जाए। सोचने समझने की शक्ति भी तो दे दिया, अब और क्या चाहिए था? यदि सोचने समझने की शक्ति न होती तो भी गनीमत थी, पर यदि सोचने विचार करने की क्षमता होते हुए भी अगर विचार न किया गया, सोचा समझा न गया और नकारात्मकताओं में, अवगुणों में, पाप कर्मों में संलिप्त होकर उसी में उलझकर जीवन को बर्बाद कर लिया, तो भी कौन मना कर रहा है? उन विधाता ने तो नियम ही यही बनाया है कि जो जो भी जैसा जैसा कार्य करेगा उसको वैसा वैसा ही परिणाम मिलेगा। जो इस शरीर रूपी झोले में रत्नों को भर कर लाएगा उसको उसके सकारात्मक परिणाम मिलेंगे। जो सब कुछ भर लाया है उसको वैसे परिणाम मिलेंगे, और जो केवल और केवल कंकड़, बजरी, घोंघी आदि भर कर लाया है उन उनको वैसा ही परिणाम प्राप्त होगा। उसी के अनुरूप उनके आगे के गंतव्य की स्थितियां तैयार होंगी। आगे के उद्देश्य उन्हीं झोले में भरे हुए, वहन किए हुए वजन से ही निर्धारित होंगे। इसमें कोई संशय नहीं है, कोई दो राय नहीं है।
कि जो जो जैसा जैसा कर्म कर कर गया होगा, उसी के अनुरूप उसे फल प्राप्त होंगे। यही तो प्रकृति का नियम है। यही विधाता के द्वारा निहित सिद्धांत तैयार किया गया है, जिसमें ना तो कोई फेर बदल आज तक हुआ है, ना हो रहा है और ना होकर रहेगा। इसलिए अच्छा है कि प्राणी अपने आप को एक यात्री के रूप में मानकर, सोच समझकर कदम उठाकर, केवल और केवल सत्कर्म, सद्गुण, सकारात्मकताओं रूपी रत्नों को एकत्रित करके पहुँचे तो उसे ज़्यादा लाभ प्राप्त होंगे।